श्री शिवाय नमस्तुभ्यम दर्शकों, कुछ विशेष तिथियां होती हैं जिन अवसरों पर शुभ अशुभ शक्तियां ब्रह्मांड में सक्रिय होती हैं, उन्हीं को अनुकूल बनाने के लिए कुछ उपाय भी किए जाते हैं। होली का पर्व सबसे बड़ा पर्व माना गया है। होली के पहले दिन, होली वाले दिन और अगले दिन कुछ विशेष उपाय भी किए जाते हैं, जिन उपायों से हमारे जीवन में चल रही समस्याओं का समाधान तो मिलता ही है, अदृश्य शक्तियों से भी हमें छुटकारा मिलता है और हमारे जीवन में सुख, शांति, सफलता और सुरक्षा के लिए कुछ उपाय करना बहुत ही ज़रूरी होता है। आज हम आपको ऐसे ही सरल उपाय बताने वाले हैं जिनसे आप अपने जीवन में चल रही परेशानियों से तो निजात पाएंगे ही, साथ ही धन संबंधी समस्या का भी हल पाएंगे। आपके जीवन में आर्थिक संकट चल रहा है तो उससे भी आपको छुटकारा मिलेगा। लक्ष्मी आप पर प्रसन्न होंगी, आपके घर में लक्ष्मी आना प्रारंभ हो जाएगी। आइए जान लेते हैं कैसे हैं वे उपाय और क्या करना है होली की रात्रि, होली के दिन किए जाने वाले और होली के अगले दिन किए जाने वाले उपाय भी हम इस वीडियो के माध्यम से बताने वाले हैं। प्लीज़ इस वीडियो को पूरा ज़रूर देख लीजिएगा, आपके कोई ना कोई समस्या का समाधान ज़रूर मिल जाएगा। अगर आप किसी भी प्रकार के कोई कर्ज से घिरे हुए हैं तो आपको एक छोटा सा उपाय अवश्य कर लेना है। आपको लेना है 3 गोमती चक्र और 3 कौड़ी। 3 कौड़ी आप पीले कलर की लें, पीली कौड़ी भी आसानी से मार्केट में मिल जाती है। याद रहे पीली कौड़ी लेना है और आपको उस स्थान पर जहाँ पर होली जलती है वहाँ पर 3 कौड़ी और 3 गोमती चक्र को रख देना है। मतलब होली जलने के थोड़ा सा आगे साइड रखें जहाँ पर औरतें बैठ कर के पूजा करती हैं सारी महिलाएं, वहाँ पर आपको रख देना है और उस पर थोड़ी सी मिट्टी डाल देना है। फिर उसकी पूजन करनी है। आपको लाल गुलाल डालना है, हरा गुलाल डालना है और उस गड्ढे को आप थोड़ा सा जल छिड़क करके फूल धूप दीप दिखाकर पूजा करें। इसके बाद आपको उस होलिका दहन के स्थान पर पूजा करनी है। वहाँ पर आप अपनी विधि विधान से जैसे पूजा करते आए हैं वैसे करें। जब होलिका जले तब आप वहाँ पर उस गड्ढे को भर दें और हाथ जोड़कर प्रार्थना करें कि हमारा कर्जा जल्द से जल्द भर जाए, हमारा कर्जा जल्द से जल्द चुक जाए। बस इस उपाय को कर लेना है, आपका कर्जा बहुत जल्द चुक जाएगा, महीना भर भी नहीं लगेगा और आप सारे कर्जों से मुक्त हो जाएंगे। आपके घर में धन की आवक बढ़ने लगेगी, लक्ष्मी की प्राप्ति होने लगेगी। एक और उपाय है, जब होली जले तब आप पान के पत्ते पर 3 बतासे रखें और घी में डुबोकर एक जोड़ा लौंग भी वहाँ पर रख लें उस पान के पत्ते पर, और 3 बड़ी इलायची भी उस पर रखनी है। उस पर थोड़े से काले तिल भी डालने हैं, काले तिल के दाने डालने हैं और एक टुकड़ा गुड़ का डालना है। उसमें आपको थोड़ा सा सिंदूर छिड़क देना है उस पान के पत्ते पर और उसे एक और दूसरे पान के पत्ते से ढक देना है। आप चाहें तो पान का बेड़ा जैसा तैयार कर सकते हैं उसे। आप 7 परिक्रमा करते हुए उस पान के पत्ते पर आपको हाथ में लेकर के सात परिक्रमा कर लेनी है और उसे आप हाथ जोड़कर अपने घर में लक्ष्मी का आमंत्रण देते हुए आप उस पत्ते को जलती अग्नि में छोड़ दें। ऐसा करने से आपके घर में कभी भी लक्ष्मी की कोई कमी नहीं होगी, हमेशा आपके घर में धन धान की बरकत होती रहेगी। होली से जुड़ी सारी पौराणिक कहानियाँ भी हमने अपने चैनल पर डाल रखी हैं और और भी उपाय डाल रखे हैं जो कि आपके जीवन में काफ़ी समस्याओं का समाधान निकाल सकते हैं, उन्हें अवश्य देख लीजिएगा। अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अधिक से अधिक लोगों तक, ताकि और भी लोग इन उपायों को कर पाएँ। मिलते हैं अगले वीडियो में। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम।